हेलो, नमस्कार, वेलकम, सभी का स्वागत है हमारे vacancy era education में। मैं आज npcil के अकॉर्डिंग एक अच्छी वैकेंसी की बात करूंगा, nuclear power corporate of Indian limited के बारे में। और आप लोगों को काफ़ी अच्छी पसंद आएगी पोस्ट है, क्योंकि सबसे बड़ी खबर इसमें ये होगी कि ये शॉर्ट लिस्ट के आधार पर, यानी कि आप लोगों की मेरिट लिस्ट के आधार पर नौकरी दी जाएगी। यहाँ पे एकदम सीधी भर्ती है और भारत के सभी विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। पहली बात ये ध्यान में रखिएगा, चाहे भले ही महिला हो, पुरुष हो या फिर विकलांग हो, किसी भी राज्य, किसी भी क्षेत्र का रहने वाला स्टूडेंट हो, सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। शुरू करने से पहले मैं कुछ चीज़ें क्लियर करवा देता हूँ। सबसे पहले मैं विज्ञापन की पूरी डिटेल आपको देने वाला हूँ, फिर हम बात करेंगे फॉर्म को कैसे फ्लिप करना होगा। ये दोनों चीज़ क्लियर करवा के हम आगे बात करेंगे। नोट विज्ञापन में बात करें क्या क्या क्लियर होगा, उसमें पूरे पोस्टों का विवरण जानकारी हम देंगे और साथ ही सिलेबस का पूरी जानकारी हम आपको देंगे। साथ ही इसमें एप्लीकेशन फ़ीस जो भी कब तक आवेदन कब तक नहीं होने वाली, ये चीज़ें सारी क्लियर करते हुए आगे हम बढ़ेंगे। फिर सेकंड टॉपिक होगा आवेदन प्रक्रिया कैसे होगी, आप लोग ऑनलाइन फॉर्म कैसे जमा करवा पाएंगे। तो चलें शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, जो विद्यार्थी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ऑन कर सकते हैं। आने वाले हर एक नोटिफिकेशन की जानकारी आप ले पाएंगे। और एक बार फिर से बता दूं, वो विद्यार्थी प्लीज़ इसे अगर नौकरी करना चाहते हैं या फिर आपके पास एक क्वालिफिकेशन है तो ज़रा सा इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलें शुरू करते हैं। शुरू करने से ये वाला नोटिफिकेशन आप खुद स्वयं डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं या फिर हमारे Facebook Group को ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखिएगा, ये विज्ञापन है और विज्ञापन की संख्या यहाँ पे दी हुई है और ये दो चार दो हज़ार बीस इसकी अंतिम तारीख दी हुई है। Nuclear power corporate of Indian limited की हम बात करें, भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त होगी। भारत की महारत्न कंपनियों में से एक बड़ी कंपनी है जिसमें लाखों रोजगार बेरोजगार युवाओं को रोजगार उत्पन्न किया जाता है। अभी जो हम वैकेंसी की बात कर रहे हैं, बॉम्बे में इसकी जॉब लोकेशन होगी। संस्था काफ़ी बड़ी है, बॉम्बे में इसका हेड क्वार्टर भी है। आप वहाँ पे जाके इसके बारे में इंक्वायरी ले सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट हो तो। ये देखिएगा, ऑफिशियली website का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। आवेदन प्रक्रिया चौबीस तीन यानी कि चौबीस फरवरी से और, और चौबीस फरवरी से इसकी आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी और करीबन चौबीस फरवरी से और मई तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आगे बात करें पोस्टों के कैटेगरीज विस के अकॉर्डिंग, आप कौन सी category, current vacancy, block vacancy, general की बात करें तो सेवेंटी सिक्स है टोटल। ई डब्ल्यू एस की बात करें अट्ठारह पोस्टें हैं, एस सी की इकतीस हैं, जबकि एस टी की बात करें पंद्रह पोस्ट इसमें दी हुई है। ओ बी सी की बात करें एन सी एल के अंदर सिक्सटी पोस्टें हैं, दो सौ पोस्टें इसमें अपडेट हुई है। अब इन पोस्टों का कैटेगरीज के अकॉर्डिंग, ट्रेड के अकॉर्डिंग बात करें कौन सी ट्रेड में कितनी है, ये सेकंड कॉलम में देख सकते हैं आप।
जैसे कि मैकेनिकल की बात करते हैं हम, मैकेनिकल में सिर्फ बत्तीस पोस्टें सिर्फ जनरल कैटेगरी की यहाँ पे दी हुई है, जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ई डब्ल्यू डी की आठ हैं, एस सी एस टी की बात करें तो यहाँ पे तेरह और छः अपडेट हुई है। O B C N C L की बात करें छब्बीस पोस्ट हैं। मैकेनिकल ट्रेड की टोटल इसमें एटी फाइव पोस्टें दी हुई है। केमिकल की बात करें तो यहाँ पे बीस पोस्ट हैं। इलेक्ट्रॉनिक की बात करें तो चालीस है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें आठ है और सिविल ब्रांच और बाकी ट्रेडों की यहाँ पे अलग अलग पोस्ट दी हुई है। अब आप कौन सी कैटेगरी के हैं और कौन सी ट्रेड है आपके पास, तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं। आगे तीसरे कॉलम में बात करें तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन के अनुसार रिजर्वेशन डिपार्टमेंट, किस डिपार्टमेंट में आप आवेदन करेंगे क्या होगा देखिएगा। पहली पोस्ट में मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स ये चीज़ें आपके पास है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और रिजर्वेशन की बात करें तीन, दो और तीन के आसपास रिजर्वेशन दिया जाएगा, जिनमें एक्स कैंडिडेट हैं या पी डब्ल्यू बी डी वाले कैटेगरीज के विद्यार्थी हैं वो भी इसमें अप्लाई करेंगे तो उन्हें भी यहाँ पे छूट दी जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो देखिएगा चौबीस तीन दो हज़ार बीस से इसकी आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी, यानी कि मार्च से इसकी आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी और करीबन इसकी मई तक या अप्रैल तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। यानी कि चौबीस मार्च से आप लोग आवेदन कीजिए और दो मई तक, दो अप्रैल तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसमें इसमें के एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात करें तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में भी देख सकते हैं, जिसमें कौन सी कैटेगरी को कितना दिया जाएगा ये भी हम यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिएगा, जैसे ये इलेक्ट्रिकल ट्रेड है एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, जो रिफ़ंड होगा आपको बिल्कुल free, S C S T category को बिल्कुल फ्री होगा, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। जबकि यहाँ पे मेल कैटेगरीज के विद्यार्थी हैं, जनरल और ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी की कैटेगरीज के लिए पाँच सौ रुपये अपडेट होंगे। पाँच सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ीस देनी होगी। जबकि इन जनरल और ई डब्ल्यू एस के अकॉर्डिंग और ओ बी सी में महिलाओं को किसी प्रकार का पेमेंट नहीं देना होगा और S C S T category को बिल्कुल फ्री होगा। तो यानी कि ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी। क्वालिफिकेशन सबसे बड़ी और मोस्ट इम्पोर्टेंट आपकी होती है क्वालिफिकेशन। इसमें क्या मांगा गया है आपको बता देते हैं। बीई और बीटेक और बीएससी वाले ही विद्यार्थी इसमें आवेदन करेंगे, जिसमें एमटेक हो मिनिमम सिक्सटी परसेंट हो आपके पास मार्क्स, तभी आपके इसमें शॉर्ट लिस्ट जारी की जाएगी। अगर आपके पास गेट 2018 का रिजल्ट आ चुका है या फिर नंबर हैं अच्छे, फाइनल लिस्ट है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप शॉर्ट लिस्ट मेरिट लिस्ट के अनुसार चुने जाएंगे और सीधी भर्ती का पूरा फ़ायदा उठा पाएंगे। तो I hope कि काफ़ी हद तक ये क्वालिफिकेशन से आप लोगों को रिलीफ मिले होगी। चाहे भले ही I T I diploma वाले विद्यार्थी हैं तो वो बिल्कुल इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। इसमें सिर्फ बीटेक वाले विद्यार्थी और बीएससी वाले विद्यार्थी आवेदन करेंगे। आवेदन करने के लिए डेट फिक्स हो चुकी है।
और तैयारी करें और इंटरव्यू के लिए तैयार हो जाएं। कब से इसके आवेदन प्रक्रिया होगी, सैलरी की बात करें तो यहाँ पे सैलरी देख सकते हैं छप्पन हज़ार सौ रुपये तक आपको सैलरी दी जाएगी। और आगे देख लीजिएगा कैसे क्या इंटरव्यू होगा और क्या जानकारी होगी, ये बाकी जानकारी आप खुद स्वयं नोटिफिकेशन के ज़रिए ले सकते हैं। तो दोस्तों ये इसका विवरण है। I hope कि सभी विद्यार्थियों को पसंद आया होगा। अगर आपको डाउट हो तो मैं फिर से कहता हूँ, आप कमेंट में लिखिएगा, जानकारी हम आपको पूरी देंगे। और हमारे Facebook Group को ज्वाइन कर सकता है और उसके अकॉर्डिंग भी यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। एप्लीकेशन की बात करें, आवेदन जिस दिन होगा उस दिन हम आपको ज़रूर वीडियो बताएंगे कैसे आवेदन करना होगा। और जो विद्यार्थी अगर इसका वीडियो बनवाना चाहता है तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको इसकी रिक्वायरमेंट है वीडियो की तो आप यहाँ से बता दीजिएगा, हम आपको आवेदन प्रक्रिया या फिर इसके पूरे वीडियो के बारे में डिटेल आपको देंगे। ये देखिएगा, तेईस फरवरी रात दस बजे से शुरू होना तय है और आवेदन करने के लिए मार्च तक आप इसमें जमा करवा पाएंगे। तो दोस्तों ये इसका पूरा विवरण है। I hope कि सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। एक बार फिर से कहता हूँ, डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। Thank you. जय हिंद दोस्तों।